सभी को नमस्कार IT गांधी नगर CLI के आंखों की चमक प्रोग्राम में आपका स्वागत है आप सभी के पास दस उंगलिया है इन दस उंगलियों को इस्तमाल करके हम सबसे बड़ा कौन सा अंख गिन सकते हैं या दर्शा सकते हैं जैसे ये 0 मान ले 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और 10 तो 10 उंगलियों में 10 तो गिनी सकते हैं इसमें कुछ लोग करते हैं कि उंगलियों में ये हमारे जो पोर में हैं इनको गिनना चालू कर देते हैं या ये छोटी-छोटी लाइने हैं तो अगर एक उंगलियों में हम 4 लाइन मान ले 1,2,3,4 तो ये 16 हो गए और 4,8,4,12,4,16 और ये जो इसमें भी अगर हम 3 मान ले तो 19 हो जाते हैं इसी तरह से दूसरे हाथ में 19 और 19,38 हो जाते हैं तो अब ये कह सकते हैं कि हम अपनी उंगलियों पे 38 तक गिन सकते हैं और एक बार बहुत ही अच्छा सिलसला हुआ किसी बच्चे ने कहा कि जिस तरह से आगे लाइने हैं उसी तरह से पीछे भी लाइने हैं तो जिस तरह से हम एक, दो, तीन, चार, 38 आगे की तरफ इस तरफ गिन रहे हैं उसी तरफ 38 पीछे की तरफ भी गिन सकते हैं तो 38 और 38, 76 और उसी तरह से साइड में भी गिन सकते हैं उसी तरह से दूसरी साइड में भी गिन सकते हैं इस तरह से करके लगभग हम 160 तक गिन सकते हैं सवाल ये होता है कि क्या हम अपनी 10 उंगलियों को लेकर 160 तक ही गिन सकते हैं या उससे ज्यादा इसका सवाल कुछ हद तक इस बासुरी के छेद से भी जुड़ा हुआ है तो देखते हैं कैसे हम अपनी एक उंगली दो तरीकों से रख सकते हैं या तो उपर या नीचे तो ये एक उंगली दो तरीकों से रख सकते हैं बंद या खड़ी उसी तरह से दो उंगलियां कितने तरीकों से रख सकते हैं पहली उंगली को बंद दूसरी उंगली उपर और नीचे और फिर दूसरी उंगली खड़ी फिर ये उंगली वापस से उपर और नीचे तो चार हो गए अब दो उंगलियों से चार तो तीन उंगलियों से कितना कर सकते हैं तीसरी उंगली बंध है तो इसके साथ चार हो गए और तीसरी उंगली अगर हमने उपर कर दी तो वापस से इसके चार तो चार और चार आठ हो गए अब तीन उंगलियों से आठ है तो चौती उंगली हमारी बंध है तो बंध के साथ आठ और अगर उपर कर दिया ये चौती उंगली तो इसके भी आठ तो 16 हो गए, इस तरह से पांचवें, अंगुठे को भी उंगली ही अगर मान लें, तो 4 के साथ 16 थे, तो ये अंगुठा बन था तो 16 और इसको खड़ा कर दिया, तो फिर से 16, इस तरह से हमने देखा, एक उंगली के साथ 2, 4, 8, 16, 32, और फिर 64, 128, 256, 512 और 1024, हम अपनी 10 उं तक गिन सकते हैं, कैसे देखते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, और चार उंगलियों के साथ 16, और फिर ये 17, और इसी तरह से 16, और 16, 32, तो हम 10 उंगलियों के साथ 1024 तक गिन सकते हैं, हमारी उंगली दो तरीके से ही नहीं रहती, त तीन तरीके से रख सकते हैं, बंद, बीच की दूसरा तरीका और ये तीसरा, बंद, एक तरीका, बीच का दूसरा और ये तीसरा, तो एक उंगली तीन तरीकों से रख सकते हैं, अब यदि एक उंगली तीन तरीके से रखें, तो दो उंगलियों कितने तरीकों से रख सकते ह छे नहीं है ये देखिए ये तीन तरीकों से रखी और दूसरी वाली हमारी बंद थी तो ये वाली बंद में तीन तरीके इसको बीच में रख दिया तो फिर से तीन तरीके और इसको उपर ले गए तो फिर से तीन तरीके तो इसका मतलब हो गया 9, 3 जमा 3 जमा 3, 9 अब 2 उंगलियों में 9 तरीक तो तीसरी उंगली हमारी ये बंद है इसके 9, फिर इसको बीच में ले आए, फिर 9 और उपर ले गए, फिर 9 तो ये 9 और 9 और 9, 27 हो गए, उस तरह से चौती वाली बंद है, उसके 27 ये बीच में आगई उसके 27 और सबसे उपर चली गई उसके 27 तो 27 जमा 27 जमा 27 एक्यासी, तो 4 उंगलियों में एक्यासी इसी तरह अगर हम करते रहें, तो 10 उंगलियों में 3 को 10 बार गुणा करेंगे जितना बड़ा अंका आएगा, 3 गुणा 3 गुणा 3, 10 बार उतनी हम अपनी 10 उंगलियों से 3 तरीकों को, हर उंगली को रखकर गिन सकते हैं जो की लगबग 50,000 है और उसी तरह अगर हम अपनी 20 उंगलिया देखें और हर उंगलियों को 3 तरीके से रखें पैर की उंगली को तीन तरह रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा पर अगर आप खूब योगा करते हैं अपनी उंगलियों के साथ तो शायद आप ये कर ले जाएँ और बीस उंगलियों के साथ अगर तीन तरह रखें तो तीन अरब तक गिन सकते हैं भारत की जितनी जन गनित के base का सिद्धानत है जो हमने पहले गिना एक उंगलिओं को दो तरीके से रखे उसको binary की गनित कहते हैं base 2 की गनित और 3 तक अगर हमने गिना तो base 3 हो जाती है उसी तरह से अगर हम 4 वाला करें तो base 4 हो जाएगी और हम जो साधारन गनित का प्रयोग करते हैं जिसमें 0 से लेकर 9 तक लिखते हैं उसको 10 की गनित यानि decimal की math बोलते हैं ये बात हमें पता नहीं है पर अकसर एक के बाद अगर हम 0 लिखते हैं 10 वो 10 तब होता है जब वो गनित decimal की भाशा में बोलें अगर binary की भाशा में बोलें तो 1 के बराबद 0 लिखेंगे तो उसका मतलब सिर्फ 2 होता है 10 नहीं और 3 की भाशा में 3 होता है 4 की बाशा में 1 0 का मत लब सोला होगा